Champai Soren BJP में चले गए हैं। चंपई के bjp में जाने के बाद JMM में कोई बड़ी हलचल नहीं दिख रही है। जैसे चंपई का जाना JMM के लिए कोई बड़ा झटका नहीं हो, लेकिन bjp में जरूर हलचल मची हुई है। पार्टी के दिग्गज नेताओं की नाराजगी की खबरें आ रही हैं। तो वहीं Champai Soren को लेकर कहा जा रहा है कि चार महीने में ही उनकी सबसे बड़ी परीक्षा हो जाएगी। सवाल ये उठ रहे हैं कि Jharkhand विधानसभा चुनाव में वो bjp को कितनी सीट जिता पाएंगे, और उससे भी बड़ा सवाल कि वो अपने कितने समर्थकों को bjp का टिकट दिला पाएंगे। इस बीच अब यह भी दावा किया जाने लगा है कि चंपई JMM में वापसी का रास्ता भी तलाश रहे हैं और इसी के चलते उन्होंने शिबू सोरेन के खिलाफ कुछ भी बोलने से इनकार कर दिया है। चंपई की JMM में वापसी की शुरू हुई चर्चाओं को लेकर हम अपनी स्पेशल रिपोर्ट में करेंगे बात। नमस्कार, मैं आराधना। तो शुरू करते हैं हमारी ये खास रिपोर्ट। Champai Soren के JMM छोड़ने के कुछ ही घंटों के बाद उनकी घर वापसी की चर्चाएं भी शुरू हो गई हैं। JMM की तरफ से चंपई के खिलाफ कोई तीखी टिप्पणी नहीं की गई है, तो चंपई भी JMM नेतृत्व के खिलाफ बेहद नपे-तुले अंदाज में बयान दे रहे हैं। इस बीच JMM प्रवक्ता ने तो यहां तक दावा कर दिया कि bjp में Champai Soren को सम्मान नहीं मिलेगा और वो वहां घुटन का एहसास करेंगे। पहले भी JMM के नेता bjp में गए हैं, लेकिन जल्दी ही उन्हें अपनी गलती का एहसास हो गया और उन्होंने bjp छोड़ दी। चंपई को भी जल्दी ही अपनी गलती समझ में आ जाएगी। ऐसे में एक बार फिर Champai Soren की Jharkhand मुक्ति मोर्चा में वापसी होगी। इसके लिए सिर्फ समय का इंतजार करना होगा। और दावा तो यहां तक किया जा रहा है कि समय ज्यादा नहीं लगने वाला है। चार महीने में ही Jharkhand में विधानसभा चुनाव होंगे। विधानसभा चुनाव में इंडिया गठबंधन को जीत मिलती है तो चंपई कुछ ही दिनों में वापस JMM में लौट आएंगे। चंपई को लेकर कांग्रेस के प्रदेश मीडिया प्रभारी राकेश सिन्हा ने कहा कि चंपई के bjp में जाने से सबसे बड़ा झटका तो bjp के नेताओं को ही लगा है। बाबूलाल मरांडी और अर्जुन मुंडा जैसे bjp के नेता खुद को ठगा हुआ सा महसूस कर रहे हैं। अगर वास्तव में Champai Soren को bjp कोल्हान टाइगर मानती है तो उन्हें bjp का प्रदेश अध्यक्ष बना दे। वैसे एक सवाल यह भी उठ रहा है कि जब bjp के पास पहले से ही Jharkhand में आदिवासी नेताओं की कमी नहीं है तो फिर उसे चंपई की जरूरत क्यों पड़ गई? और इस सवाल का जवाब लोकसभा चुनाव के नतीजों में छिपा हुआ है। लोकसभा चुनाव में राज्य की चौदह सीटों में से bjp को आठ सीटों पर जीत मिली, जबकि एक सीट सहयोगी आजसू को मिली। लेकिन ये नतीजे bjp को खुश होने का मौका नहीं दे रहे हैं, बल्कि डरा रहे हैं, क्योंकि दो हज़ार उन्नीस में bjp ने आजसू के साथ मिलकर राज्य की चौदह में से बारह सीटों पर जीत हासिल की थी। और लोकसभा चुनाव के छह महीने बाद जब विधानसभा चुनाव हुए तो bjp इक्यासी सदस्यों वाली विधानसभा में सिर्फ पच्चीस सीट जीत पाई, जबकि JMM ने अपने सहयोगियों के साथ अड़तालीस सीटें जीत ली, जिसमें JMM को तीस, कांग्रेस को सोलह, आरजेडी को एक, भाकपा माले को एक सीट मिली थी।
इसके बाद Hemant Soren सीएम बने, यानी लोकसभा चुनाव और विधानसभा चुनाव में राज्य का मतदाता अलग-अलग वोटिंग करता है। 2019 में bjp के खिलाफ बहुत ज्यादा गुस्सा नहीं था, लेकिन इस बार जबरदस्त गुस्सा दिखाई दे रहा है। खासतौर पर जिस तरह से Hemant Soren को जेल भेजा गया, ये गुस्सा आदिवासियों के बीच ज्यादा दिखाई दे रहा है और इसका असर लोकसभा चुनाव में ही दिखाई दे गया था। Jharkhand की 5 लोकसभा सीट खूंटी, लोहरदगा, सिंहभूम, राजमहल, दुमका आदिवासियों के लिए सुरक्षित है और bjp आदिवासियों के लिए सुरक्षित ये सभी सीटें हार गई। 3 सीटों पर JMM और 2 पर कांग्रेस को जीत मिली। bjp की टिकट पर चुनाव लड़ने वाले Jharkhand के पूर्व सीएम अर्जुन मुंडा खूंटी सीट पर 1.5 लाख से ज्यादा वोटों के अंतर से चुनाव हार गए। संदेश साफ है कि राज्य में आदिवासियों का भरोसा bjp में नहीं दिख रहा है। Jharkhand में आदिवासी आबादी साढ़े छब्बीस प्रतिशत है। राज्य की करीब 40 सीटों पर आदिवासियों का जबरदस्त प्रभाव माना जाता है। एक समय था जब आदिवासियों के बीच bjp के बाबूलाल मरांडी, अर्जुन मुंडा, करिया मुंडा लोकप्रिय थे, जिसका bjp को लाभ भी मिला। लेकिन अब bjp के आदिवासी नेताओं पर Jharkhand का आदिवासी समुदाय भरोसा नहीं कर रहा है। इसीलिए मधु और सीता सोरेन को bjp ने अपने दल में शामिल तो किया, लेकिन इसका कोई फायदा नहीं हुआ। मधु कोडा की पत्नी गीता कोडा और सीता सोरेन दोनों ही लोकसभा चुनाव हार गए। ऐसे में bjp की आखिरी उम्मीद Champai Soren थे। लेकिन यह भी कहा जा रहा है कि बाबूलाल मरांडी जैसे नेता Champai Soren को मिलने वाली तवज्जो को लेकर नाराज है। अगर बाबूलाल मरांडी की नाराजगी बढ़ती है तो फिर bjp को जबरदस्त नुकसान होने वाला है। Champai Soren को bjp में लाने का एक मकसद कोल्हान की 14 सीटें भी हैं। 2019 के विधानसभा चुनाव में यहां bjp का खाता तक नहीं खुल पाया है। 14 सीटों में से 11 पर JMM, 2 पर कांग्रेस और 1 पर निर्दलीय उम्मीदवार चुनाव जीता था। ऐसे में bjp को उम्मीद है कि चंपई की मदद से उसे कोल्हान में फायदा होगा, लेकिन ऐसा होगा ये होता नहीं दिख रहा है। दरअसल आदिवासी मतदाता दल बदलुओं के पक्ष में नहीं रहे हैं। JMM की तरफ से कहा गया है कि गीता कोड़ा जैसी लोकप्रिय नेता जो दल बदलकर bjp की टिकट पर लोकसभा चुनाव लड़ी और हार गए। JMM में युवा सितारे कुणाल सारंगी 2019 के विधानसभा चुनावों से पहले bjp में चले गए थे, लेकिन वो JMM उम्मीदवार से हार गए। लोकसभा चुनाव से पहले सीता सोरेन bjp में शामिल हुई, लेकिन वो भी चुनाव नहीं जीत पाए। चंपई भी सरायकेला सीट पर मुश्किल से चुनाव जीतने में कामयाब होते रहे हैं। उनकी जीत का अंतर आमतौर पर 1000 से 2500 वोटों के बीच में रहता है। 2019 के चुनावों में जब आदिवासी समुदाय के बीच Hemant Soren की लहर चल रही थी, उसी चुनाव में चंपई 15,000 से ज्यादा वोटों से चुनाव जीत पाए थे। वे 2019 में लोकसभा के लिए चुनाव लड़े, लेकिन 3 लाख से अधिक वोटों से हार गए।
साफ है, चंपई को खुद चुनाव जीतने के लिए Hemant Soren के नाम का सहारा लेना पड़ता है, जो इस बार उन्हें नहीं मिलेगा। ऐसे में चंपई की बड़ी परीक्षा होनी है। चंपई को bjp में कदम कदम पर परीक्षा देनी है। अगर वो फेल हुए तो फिर bjp उन्हें किनारे लगाने में ज्यादा समय नहीं लगाएगी। वैसे भी JMM छोड़ने वाले नेताओं का हाल राजनीति में बहुत बुरा हुआ है। JMM में सबसे बड़ी बगावत उन्नीस सौ बानवे में कृष्णा मार्डी ने की थी। वो नौ विधायकों के साथ JMM से अलग हुए थे। वो खुद भी सांसद थे। मार्डी की बगावत के समय दावा किया गया था कि JMM अब समाप्त हो जाएगी, लेकिन शिबू सोरेन की पार्टी ने मजबूती से वापसी की। कृष्णा मार्डी और उनकी पार्टी जरूर गायब हो गई। इसके बाद कोल्हान के बड़े नेता रहे कृष्णा मार्डी bjp, आजसू, कांग्रेस हर दल में गए, लेकिन कामयाब नहीं हो पाए। इसके बाद जिस दूसरे सबसे कद्दावर नेता ने JMM से बगावत की वो थे सूरज मंडल। चंपई की तरफ से एक समय सूरज मंडल JMM में दूसरे नंबर पर होते थे। छह साल पहले उन्होंने शिबू सोरेन और Hemant Soren पर आरोप लगाते हुए पार्टी छोड़ दी थी। उन्होंने मधु कोडा, एनोस मार्डी, सालखन के साथ मिलकर यूनाइटेड अलायंस बनाया, लेकिन वो कामयाब नहीं हो पाया। अब सूरज मंडल राजनीति से पूरी तरह से किनारे हो गए हैं। इसके अलावा हेमलाल मुर्मू, अर्जुन महतो, शिवा महतो, दुलाल भुइया, साइमन मरांडी, स्टीफन मरांडी, कुणाल सारंगी, अमित महतो जैसे कई नाम हैं जो पार्टी से अलग हुए, लेकिन ये सभी JMM से अलग होने के बाद राजनीति में सफल नहीं हो पाए, जिसके बाद अधिकांश नेताओं ने घर वापसी कर ली और जो JMM में वापसी नहीं कर पाए वो राजनीति में फिसलते ही चले गए। ऐसे में दावा किया जा रहा है कि चंपई भी जल्दी ही JMM में वापसी कर सकते हैं। और जिस तरह से सीएम Hemant Soren और चंपई एक दूसरे के खिलाफ बयानबाजी करने से परहेज कर रहे हैं, उससे ये भी संकेत मिल रहे हैं कि JMM ने चंपई के लिए दरवाजे बंद नहीं किए हैं। तो चंपई ने भी JMM में वापसी की संभावनाओं को पूरी तरह से समाप्त नहीं किया है। फिलहाल इंतजार है विधानसभा चुनाव के नतीजों का। JMM की सत्ता में वापसी होती है तो ये भी तय माना जा रहा है कि चंपई की भी JMM में वापसी हो जाएगी। तो आज इस स्पेशल रिपोर्ट में बस इतना ही। अगर आपको ये रिपोर्ट पसंद आई तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें। नमस्कार।